राजस्थान के भिवाड़ी की रहने वाली अंजू अपने फेसबुक फ्रेंड नसरुल्ला के प्यार में राजस्थान के भिवाड़ी से पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा जा पहुंची। अंजू ने पाकिस्तान जाकर इस्लाम अपना लिया और फिर फातिमा बन गई। अंजू ने नसरुल्ला से निकाह भी कर लिया। अब अंजू के मामले में नया मोड़ सामने आया है। अंजू और नसरुल्ला के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। ये केस अंजू के पति अरविंद ने दर्ज कराया है। बता दें, अंजू और नसरुल्ला के खिलाफ अंजू के पति अरविंद ने भिवाड़ी के फूलबाग थाने में केस दर्ज कराया है। देर रात अरविंद रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए थाने पहुंचे। भिवाड़ी एसपी विकास शर्मा ने अंजू के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज होने की पुष्टि की है। उन्होंने कहा कि अंजू और नसरुल्ला के खिलाफ धारा तीन सौ छियासठ, चार सौ चौरानवे, पाँच सौ, पाँच सौ छः, आईपीसी छियासठ आईपीसी एक्ट में मामला दर्ज किया गया है। अरविंद की शिकायत पर भिवाड़ी पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस ने अंजू के खिलाफ शादीशुदा होने के बावजूद दूसरी शादी कर धोखा देने और पाकिस्तान से व्हाट्सएप कॉल कर धमकी देने का केस दर्ज किया है। गौरतलब है कि 20 जुलाई को भिवाड़ी से पाकिस्तान चली गई। पाक मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अंजू ने पाकिस्तान में इस्लाम अपनाकर नसरुल्ला से निकाह कर लिया है। प्रशिक्षु आईपीएस सुजीत शंकर ने बताया कि अंजू के खिलाफ उसके पति अरविंद ने केस दर्ज कराया है। इसमें कहा गया है कि अंजू ने बिना तलाक दिए पाकिस्तान जाकर दूसरी शादी कर धोखा दिया है। अंजू ने पाकिस्तान से व्हाट्सएप कॉल कर धमकी भी दी है। बता दें, अरविंद ने जो रिपोर्ट दर्ज कराई है उसमें कहा गया है कि अंजू ने शादीशुदा होने के बावजूद पाकिस्तान में अपने फ्रेंड नसरुल्ला से सोशल मीडिया पर बातचीत की। उसके संपर्क में आने के बाद नसरुल्ला ने अंजू को झूठा आश्वासन और झूठे ख्वाब दिखाकर प्रलोभन दिए। इसके बाद अंजू को बहला फुसलाकर पाकिस्तान बुला लिया, जबकि नसरुल्ला को इस बात का पता था कि अंजू शादीशुदा है, उसका पति और दो बच्चे हैं। इसके बावजूद अंजू को पाकिस्तान बुला लिया। वहीं आपको बता दें, शिकायत में कहा गया है कि अंजू ने बिना तलाक दिए पाकिस्तान जाकर नसरुल्ला से निकाह कर लिया, इसलिए अंजू के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। इसके अलावा अंजू ने पाकिस्तान से मोबाइल पर धमकी भी दी। पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अंजू ने पाकिस्तान में धर्म परिवर्तन कर अपना नाम फातिमा रख लिया है। उसने नसरुल्ला से निकाह भी कर लिया है। अब बताया जा रहा है कि अंजू का वीजा दो महीने और बढ़ा दिया गया है।
इधर अरविंद ने दर्ज कराई रिपोर्ट में कहा कि उसकी शादी अंजू के साथ ईसाई रीति रिवाज से बिना किसी दान दहेज के साधारण तरीके से भिवाड़ी चर्च में 3 जनवरी साल 2007 में हुई थी। इसके बाद पति पत्नी साथ साथ रहने लगे। इसके बाद एक बेटी और एक बेटा हुआ। इसके बाद अंजू बच्चों के साथ भिवाड़ी में रहने लगी। अंजू 21 जुलाई 2023 को दोपहर में करीब पौने तीन बजे भिवाड़ी से बिना बताए चली गई थी। उसने पाकिस्तान जाकर नसरुल्ला से निकाह कर लिया, जो मीडिया के माध्यम से पता चला। अभी तक अंजू ने तलाक नहीं लिया है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।